इंदिरा बाबाराव कडू का जब 12 मार्च 2022 को निधन हो गया, 13 मार्च 2022 को आरमोरी बड़ी टी पॉइंट पर प्रहार जनशक्ति पक्ष शस्त्रागार और लोकहित संघर्ष समिति द्वारा सामूहिक श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस बारे में BCN News ने खबर दी थी कि इस गैरकानूनी धंधे पर लगाम लगाई जानी चाहिए। बहरहाल संबंधित ठेकेदार यह खबर लिखने वाले संवाददाता को पकड़कर 10-12 लोगों को लेकर डराने धमकाने की धमकी अपने परिजनों से प्रसारित कर रहे हैं। यह भी कहा जाता है कि वर्षा के कुछ लोग और एक नौजवान आरमोरी से वर्षा जाकर ये गुप्त रूप से यह गैरकानूनी धंधा कर रहा है। BCN News की इस खबर से वर्षा के सट्टे बाजार में हड़कंप मच गया है। इसमें किस बड़ी हस्ती का साथ है? सारा धंधा संबंधित विभाग के सहकारी से तो होता नहीं है। इस तरह के सवाल उप सवाल जनता में निर्माण किए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि ठेकेदार निडर हो गया है क्योंकि यह व्यवसाय बहुत कम समय में अधिक पैसा कमा कर देने वाला है, लेकिन इसमें लिप्त हुए गरीब लोग गरीबी की राह पर हैं। वर्षा मुख्यालय और ग्रामीण क्षेत्रों में लोग गरीबी की कगार पर हैं। कम समय में अधिक पैसा कमाने के लालच में लोग सट्टा लगा रहे हैं और अपने घर की आर्थिक परिस्थिति खराब कर रहे हैं।